नमस्कार मित्रो नई क्रिशी दर्शन में आपका श्वागत है और बहुत सारे दोस्तों का कमेंट आ रहा था डिमांड आ रहा था कि आप देवरियां के BBC का जो डेरी फार्म है उनका वीडियो बनाए तो आपके कमेंट पर आज हम पहुंच चुके हैं देवरियां जीले में BBC के डेरी फार्म पर तो सारा कुछ हम इस वीडियो में आपको जनकारी देंगे कि डेरी फार्म पर कैसे रखका होता है और खास बाती है कि इस डेरी फार्म पर जो है चानल पर नया है तो क्रीपिया इस चानल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि हर वीडियो का नोटिपीकेशन आपको मिलता रहे तो चलिए हम आपको फार्म के अंदर विजिट करा रहे हैं आप देख सकते हैं फार्म के अंदर यह गाय हैं गायों के थन की बनावट आप बारे किये जाता है हर गायों के दो इसलिए आप इस वीडियो को अन तक देखिएगा बå rhetoric को सब्सक्राइब पन्सक्रेंग की देहा विडियो को कैसे चल्लाया जाता कौन-कौन सी बिमारियां होता है कैसे उसका बचाव किया जा सकता है तो चलिए इस फार्म के अनर से हम बाचीत करते हैं कि कैसे इस फार्म को रन करते हैं नमस्कार सर, आपका हमारे चैनल को श्वागत है, सबसे पहले आप अपने हमारे दर्सकों को अपना थोड़ा नाम बता दीजी और ये फार्म कहां परिस्तित है, वो बता दीजी ये फार्म मेरा नाम जो है डाक्टर विवी शिंग है, मैं यहां से बारा किलो मेटर दूर्द पर दुनिया का रने वाला हूँ, डाखाना थाना गोरी बजा रहा है, देवरिया जन्पद है, यूपी में हम लोग रहते हैं, और ये डेरी जो है, आज बतीस तेंटीस वरस होए, मैं रिटार्मेंट के बाद चला रहा हूँ है, और ये डेरी से जब तक किसी का लगाव न आज नहीं होगा, तब तक डेरी नहीं चलेगी, डेरी का मूल मंत्र है कि आप जानौर से लगाव रखिए, प्रेम रखिए, उन से उनको देखिए कि क्या दिन चरिया है, कौन से इगाई क्या चाहती है, उस तरह का रख रखा, उस तरह का खान पान, जादे बरीट की जो ग होगी मैट देना होगा नहीं तो वेटेट गाय होती है उनका घुटना खराब हो जाता है थन कट जाता है इसे लिए मैट की बहुता आश्यक है हर पश्पालक को बीना मैं जो भी पश्पालक हैं वो कम से कम दो काम जरूर करेंगे एक थर्वामीटर और एक स्रींज जरूर बिवन्हींज भी हो और यहां को हजारों की शंख्या में गाए वोनर्स है तो उनको आप कहां से ऐलाज करा पाएंगे तो टाइम से नहीं आएंगे उन से सलाह लेकर के जिए अच्छे पुस्वालत से सलाह लेकर के आप उनका ठीटमेंट करें दूसरी बात यह है कि पीश् जहां ब्रीड की वह है कि हर हाइस ब्रीड जो है आपका अपने अस्तर से बढ़े जब उनकी ब्रीधिंग बढ़ती जाएगी जेन्टिक्स बढ़ता जाएगा जेनरेशन उंचा होता जाएगा तो वह उतना ही मिल्किन काउव होती जाएगी लेकिन उसमें यह है कि रख रखा हो आपका सही होना चाहिए हर रोग का उपचार भी हर अगर पश्पालक अनुह वाला है तो हर रोग का उपचार भी है जैसे पर एक्जामपूल जैसे गाए को थनईला बहुत होता है जहां 20 गाए 25 गाए 50 गाए 100 गाए दूट देती हैं तो वहां दूट जब आप हुआ हैंगे तो हर गाए के डूट से जब लर्षा आएगा तो आप टथकाज दवा कर देंगे तो वह एक से क्योर हो जाएगा जब क्योर हो जाएगा तो भीमारी खतम हो जाएगी नि घ्रन को गृए उसको थनको दवा भी याती है जो जो डीप कर देने से उस फ्पनेलआ होता नहीं है तो थनेला से इस तरह से बचा हो जाएगा दूसरी बीमारी यह होती है कि इनको निमोनिया हो जाता है जीव निकाल के होती है तो उसमें डॉक्टर जो है एक आज इंजेक्शन लगा के गया और फिर दो दिन 24-36 घंटे के बाद आए तो वो सुबश शाम दोनों टाइम इंजेक्शन लगेगा इंटिवाटिक से लेके दर्द बुखार का तब वो गंटूल होगा उसी तरह से बीमारी है आपकी किसकी यह आपका नान गाविन होने की तो गाविन नहीं होती है गाई इसका कारण है जो ओनर है वो लापरवा है उनर लापरवा है इसी सिती में जब गाय बच्चा देती है तो फस्ट हीट में जब आती है तो उसको आप दवा डलवा के छोड़वा दें नेक्स हीट में आप उसको सीमें डलवाएं और सीमें पर ध्यान दें कि उनका नाइट्रोजन सही है कि नहीं है अगर नाइट्रोजन सही नहीं है तो इस पर मर पर वो डालते हैं 101 degree body temperature है 101 और दो के आज पास देड़ के बीच में ही उस वो जो सीमें डालते हैं नाइट्रोजन से निकालके तो पानी का तंपरेचर होना चाहिए तो उस तंपरेचर के बाद ही उसको फिर जो है एक मिनट उसमें रख करके दो मिनट तब फिर उसको सीमें ड होता है तो उस जीमन का बहुत सारे हमारे प्षुपालक भाई जो है नहीं पासाण पाते हैं कि यह कौन सा भूल से एक बूल नाम लिखा रहता है तो कई परसेंट का है वो लिखा रहता है या तो उनके इंट्रेस्ट पर हेल्ट करता है अब रगई बात कि गाए बच्चा सब्सक्राइब श्युक्त सब्सक्राइब गाय के ताकत लगाने के साथ अपना शायोग करके अखीच के बाहर कर लेना उसको आगे रख देना गाय को खड़ा कर देना कि फिर प्रुलेप्स के सोगरा नहों तो इसलिए यह जो है जब आप स्वाइंग जागरू को रहेंगे तो तभी यह संभवा है कितन तो इसलिए ओनर का एक्टिव होना बहुत ही आउश्यक्त है तीसरी बात ही है कि गाय जो है दूद करसे देगी क्योंदेगी तो दूद देने के लिए उसके लिए आपको अगर हराचार नहीं मिलता है तो उसके लिए आपको मिंदल और कुछ लिवर टानिक उगाय के टिम oppos Me इंक्लूड अभी करना पड़ेगा ठीक हैं कीडी की दवा जहां तक है लोग मांते नहीं, डियात में, राद में सलसाल भर नहीं देते हैं, भीमार परती है, गाए जो पतला दस्त करने लगती है, तो उसके लिए भी है, कि आप तो यह सारी चीजें जब तक उसके नौलेज में नहीं आएगी, वो सीखेगा नहीं, जानेगा नहीं, अगाय बाद केके देरी चालू करेगा तो देरी फुलाफ होगी, चलेगी नहीं, आज कलके नौजवान जो है, शीखना कम चाहते हैं, ज्यादे पैसा बटोरना चाहते है तो पहले समय लगता है सीखने में, कोई भी काम करने में और सीखने में टाइम लगता है, जब आप परफेक्ट हो जाएंगे तो आप अपने पैसा आपके हाथ आने लगेगा, उसमें कहीं कोई दिकत नहीं, इस तरह से जो भी जागरूप पसुन हैं, उनकी डेरी ही केवल जो ध्यागरूक नहीं है, जो पढ़्े लिखे नहीं है, वे सारी चीजे के बारे में समझ्झते नहीं हैं, वे नहीं समझते हैं तो उनकी गाएं फ्लाफ करती हैं, फेल होती हैं, गाविन नहीं होती हैं, बीमार परती हैं, दवा कराना पड़ता है, सारा पैसा डokнуться लेके गाय के दाम से अथिक पैसा खर्च हो जाता है तो फिर ऐसी इस्थिति में आपका कहां से भरण को जाता है तो इसलिए आपको चाहिए एक चेन भी मेंटेन करना जैसे आपके पास 20 गाय हैं तो 10 गाय बराबर दूद दें 10 गाभिंद हैं और इस तरह से गाभिंद हैं कि ऐसा अबक एक सुखा हो जाए एक आएक दूद हो जाए तो फिर आपके डेरी साठ पैसा पासे आएगा उनको कहने के लिए तो घरज़्ज़ खेती बारी बेज़ के ख़물 आए जाए इतना खाती है उनको मेंटेंग करने के लिए उसमें चयन बनाके मिवेल्स मेहना चार मेहना इतना खाती हैं उनको मेंटेंग करने के लिए उसमें चेन बना के हर दो महिना चार महिना पर गाय को हम ड्राइ करते रहें एक बच्चा लेते रहें इस तरह से चेन मेंटेंग रहेगा गाय के लेक्टेशन का तो फिर आप हमेशा स्वस्त रहेंगे और दूद मिलता रहेगा पैसा आता रहेगा इस तरह से बहुत सारी चीजें हैं जिसके बारे में जैसे एक बिमारी है टियार्पी हो जाती है टियार्पी कहते हैं कि वो कील काटी खाली है तार खाली है अब वो गाय बचेगी नहीं डॉक्टर का यह कहना है कि यह गाय मर जाएगी तो ऐसी इस्तिती में दवादारू करते हैं फिर वो मरी जाती है तो उसके बचाओ के लिए मैंने एक उपाय सोचा है वो है भूशा धोल करके गाय को खिलवाएंगे तो निश्चित रूप से उसमें उस गाय को उस डेरी में टियार्पी की विमारी नहीं होगी इस तरह से तमाम रोगों के बचाओ के लिए इस प्रकिर्ट ने ब्योस्ता बनाया है लेकिन आपकी जानकारी होनी चाहिए बच्चा देने के एक माह पहले सर गायों का किस तरह से रख रखाओ गिया जाए क्या मतलब उनको खिलाया जाए पिलाया जाए ताकि वो बच्चा देने के बाद उनका मिल्क प्रोडक्शन जो है अच्छा हो और वह अगाय जो है जेर आसाहि से निकाल दे तो कि बहुत सारी समस्या होती है कि लोग ध्यान नहीं देते हैं बच्चा देने के पहले और बच्चा जब देती है गाय तो जेर निकालने में भी समस्या होती है और बच्चा निकलने में भी समस्या होता है तो इस समस्या का कोई घरेलू या कोई देसी उप्चार है कि नह के शरीर में भरपूर एनरजी एकजाई हो जाता था तो वह बच्चा आसानिस निकालती थी या बीमारी नहीं होती थी लेकिन आजकल फ्रीजियन को यह जो 30 लीटर बचीत लीटर 32 लीटर 40 लीटर 50 लीटर दुड देंगी उनके लिए इसमी रखने नहीं करेंगे उनको ऊचित ट डियुक्त से सलाह नहीं लेंति तेक आपका भवी दू G10 ner है अब गाई के लिए वह देखना पड़ता है की गाय को पहले ब्यात में कौन सा अहर देना है क्योंकि गाय की उमर कम है अगर दो दाद की बचे आए तो दो साल उमर है अगर दो साल की उमर में वो बच्चा निकाल लई है तो उसका स्वास्त बढ़िया नहीं रहेगा उसका भोजन बढ़िया नहीं रहेगा उसका मेंटिनें किसी भी कंपनी का आप दे सकते हैं तो वह कम से कम 50 ग्राम और लाक्टेशन काउ को दूद की अंसार 10 ग्राम पर 50 ग्राम फिर 15 ग्राम फिर 100 ग्राम फिर 1500 ग्राम जैसे जैसे दूद बढ़ता जाता है उनका वह काना में की डोज जो है मेंदल काफ बढ बढ़ता जाता है massive ने कर शबिखें को यह ऐसी चीज नहीं है क्रम क्लशियम तो वही क्या चीनी और लग डाल के पानी डाल के लोग अग्र देते हैं वो सबसे काम नहिठेते वाला मिंड़ कई उसमें राव इसमी समात्रा में चाहिए वह सारी चीज उसमें उपलब्द होता है इसलिए मेंडल मस्ट है उसके बाद आपको यह देखना है कि गाए नौए महीने में है तो तमाम दवाएं हैं जो डाक्टर बताते हैं जैसे मार्कोलाइट है मेटाबोलाइट है यह सब प्रिगनेशी के 20 दिन पहरे दिया जाता है जे लोगर है तम आपके पास कोई कोई दिक्कत परिशानी आपको खड़ी हो सकती है इसलिए मेंडल तो बार हो महीना एक बच्छिया से लेके बड़े जानवर तक आपको खिलाना है अगर स्वस्त रखना चाहते हैं तो ऐसी स्थिती में खर रोखना चाहते हैं तो रोख का निदान है जैसे आपके गाय का पक्के पर बांद देंगे स्लिप करेगे हाथ पर टूट जाएगा सुनने में आता है कि घुटना सूच गया तो उसके लिए आजकल जो आधिनिक जुगा है उसमें फरस करा के मैट डाल दिया जाता है तो यह सब संकट नहीं आता है इसलिए गाय के प्रति जागरू को रखना उनकी सरसफाई रखना उनका हर दिशकूं से श्रास्त के प्रति जागरू को रहना यह आउश्यक है अज जब तक यह काम नहीं होगा यह आपके डेरी हमेशा फ्लाप होती रहेगी इसलिए तीन चीजे आउश्यक हैं बृत, फीड करते हैं भोजन आपका अच्छा हो तीसरा है मेंटिनेंस आपका रख रखाओ जैसे उसमें का नाम है कि ऐसा हो जिसमें गर्मी कम लगे गाय आराम से रहे उसको आक्सिजन भरपूर मिले ऐसा नहीं कि ब्लॉकिस करके आपने बना दिया गोदाम की तरह से उसमें गाय र पड़ जाएगा गायों को वी टीवी की विमारी होती है लेकिन कब होती है जब उनको आक्सिजन भरपूर नहीं मिलती है तो ऐसी स्थिती में उनको सही रखने के लिए आपका मेंटिनेंस वह रख रखाओ आपका चावना चाहिए अच्छा चीजा है प्रिवेंशन जो बहुत बढ़िया आपकी जातकी गाय है बहुत बढ़िया आपने भोजन करा दिया बहुत बढ़िया आपने रखवा दिया और बहुत फिर आपने टीका जो है लगवाया तो टीका एफमटी का मश्ट है गाय के लिए वह देखिए महीने की बात नहीं है वह आपके उपर ड तो उस समय दूद की डिमांड भी कम रहती है अगाय दूद भी काफी देती हैं तो उनका थोड़ा बहुत दूद उस पीरियेट में जब तीका लगता है दो चार दिन कम बेस होता है तो उसका कोई फरक महीं पड़ता है आपकी गाय फिर मेंटें हो जाती है उनके अंदर करता है अपने आप हो जाता है एक गाय को जाता है तो सारी गायों को इंफैक्षन हो जाएगा आप बचा नहीं पाएंगे वह इस तरह की बिमारी है जो बहुत तेजी से आग की तरह से फैलती है और सब जानवर को हो जाता है, तो जो दूद देती है, उनका दूद बंद हो जाता है, जो गाभिना है, वो बच्चा निकाल देती है, जो छोटे बदीज़ अगा, शोक guess यह मर जाते हैं, यह चारो चीजों का एक ही मूल मंत्र है, यह चार तो अवश्चक चीजें हैं, ब्रीट, फीड, मेंटिनिस, और प्रिवेंशन, लेकिन इसका मूल मंत्र है, आपकी जागरूपता, यह चार तालें हैं, चाभी कैसे लगेगा, तो माश्टर की जो है, आपके हाथ में आए, वो जब आप समय से दुवाएंगे, समय से नालाएंगे, समय से नास्ता देंगे, तब जाके यह संभव है, ऐसे नहीं है, कि आप बटे हैं कुर्शी लगा के, आपके वर्कर्स काम कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? उल्टा सिदा जो भी कर रहे हैं, आप उसके बारे कुछ नहीं जानते हैं, वो चलने वाला नहीं है, जादे दिन नहीं चलेगा, इसलिए आपका interest इंवाल्ब होना सबसे पहला काम है, बिना आपके interest इंवाल्ब के ना उसकी दवा हो पाएगी ना उसकी का जानकारी होगी। गाएको जैसे रेट वाटर हो जाता है गाएको ठैनेली नकार मेतले होरी सराथ सारे भीमारियों का हुपचार है लेकिन समय से ड poses का difole प्रविग होजाएं तो आप इस तरह से चला सकते हैं तो यह सारी चीजें जो हैं काउंट करती हैं आपके अपने ऊपर आप कितना इंट्रेस्टे इन्वालब करते हो काइसे ध्यान देते हैं बिना इसके नहीं चलने वाला है तो एक समस्या होती है, तो प्रोडक्शन हो जाता है, लेकिन मार्केटिंग की बहुत बड़ी समस्या होती है, तो मार्केटिंग, मार्केट नहीं मिल पाता है कि दूद हम कहां पर सेल करें, तो कुछ आप ऐसा कुछ अनुभव बताईए, ताकि आज के जो जुवान है, जो डेरी फार्म किये हैं, या करना चाहते हैं, तो मार्केटिंग वो कैसे पकड़ें? वो सारी चीजें डिपेंड करती हैं आपके कार्य प्रणाली पर, जैसे आप जब दूद बढ़िया देंगे, दूद जब घटिया देना शुरू कर देंगे, तो आपके दरवाजब कोई पानी लेने नहीं आएगा, कोई भी दुकांदार या पराग या कहीं भी दूद दे गber में दूद तो वो निश्द रूप से आपसे बढ़िया दूद चाहेंगे, जिसका सनफ बढ़िया हो, जिसका प्रोटीन बढ़िया हो, जिसका फेट बढ़िया हो, वो चेक करके तब दूद लेते हैं, वुश Chemistry लिए आपको अपने जानवर को मेंटेन करना बीमार जानुवर से आप कितना उमीद करेंगे तो इसलिए आपको सबसे आवस्चक चीज है दूद कहीं भी देंगे अब हमारे यहां से तो ग्वाले भी 25-30 लिटर दूद ले आकर के ले जाते हैं तो इसका मतलब कि वो पानी लेने नहीं आते हैं दूद लेने आते हैं जो पानी आप देना शुरू करेंगे तो आपके यहां कोई नहीं आएगा तो पहली पाल्सी है अनिस्टी बेश पाल्सी आप दूद की गुलवक्ता बनाईए और दूद को दीजिए अज दूद जब आपकी गुलवक्ता युक्त होगा जब सारी चीजें उसमें एक मानो शरी के लिए देखें दूद की अभी सेस्ता है कि दूद जो है मानो के लिए एक बर्दान है दुनिये का कोई भी रासन मत खाये केवल दूद पी लीजिए वो बच्चा हो या बुला हो सर्वांगीड विकास होता है वो कहीं कोई कमी नहीं रहती है आज नहीं अगर दूद मिलत है तो उसके लिए तमाम चीजें खानी पड़ती है जैसे दूद घी आपको चावल डाल सब्जी फल तमाम चीजें खाना पड़ता है तो अब जाकर के बाड़ी संतुलित होती है अकेवल दूद एक ऐसा पदार्थ है दुनिया में जिसको हमारे रिशी महर्ची देवर्ची सारे लोगों ने इसका ब्यान किया है सब लोगों ने बताया है कि ये गो माता है मा के सत्रिशिन का दूद है इसके दूद को पीने से सरीर का सरवांगीर भी कास होगा कहीं कोई कमी नहीं आएगी इतना ही नहीं इस गाय के करेक्टर की बात है जो ये गाय है इसका चरित्र ह एक भैस के बच्चे को सेर के सामने रख ये गाय अगर दुबली भी है कमजोर भी है तो सेर को माथह लगा देगी लेकिन अपने बच्चे को जब तक नही खाने दीगी जब तक उसका इतना बड़ा समर्पन नहीं होगा तो इसलिए यह जो है इस उस खून से बना हुआ दूद जब हम उसका पांग करते हैं तब जाकर के यह हमारा देश हमारे राश्ट के बच्चे हमारे लोग हमारे जो भी अनुवाई हैं जानकार हैं बड़े लोग हैं सब उसका लाब लेंगे तब नो वो आगे बढ़े तो सारी चीजें काउंट करती हैं देखिए वह ब्लड करेक्टर होता है सब लोग काते हैं सबका खुन लाल होता है लेकिन लाल तो होता है लेकिन एक ही खुन सबको नहीं चलता है ब्लड ग्रूप होता है उसी तरह से यह गोम आता है इनका ब्लड ग्रूप है और उस गांदी जीसे लोगों ने पूछा कि दूद सबसे अच्छा किसका होता है तो गांदी जी ने बताया था जूद सरसे अच्छा बकरी का होता है। कुछ लोगों निया का गाय का ला थो अमृत है दूद कहा है वह तो अमृत है दूद ही नहीं है वह तो जीवन पालंधार है तो इस तरह से गाय की जो भीशेस्था है उसको अपने चरित्र में रखके उसके अनरूप काम करेंगे आप सदैक सुखी रहेंगे तर इतिनी जनका आपका बहुत बहुत नहीं वाज़ा है दाइचालो के मैं दिया